हेलो फ्रेंड्स मैं अजय चोहान और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube चैनल शिखर अडमी साइकलोजी की स्रीज में आज हम शुरू करते हैं अपने वीडियो अधिगम की उसे इस्ताई फ्रेंड्स वीडियो बहुत घ्यान से देखना क्योंकि यह से कोशन जरूर बनता है और अगर आपने टोपिक घ्यान से समझ लिया तो आपको दुबार रजन देगें पढ़ने की जुरत नहीं पड़ेगी लेकिन उसके लिए आपको यह तो अपने नोट्स बना लीजिए जि मतलब होता है सीखना अधिगम करत होता है सीखना यह अधिगम की विसेष्टाइं है तो अधिगम की क्या-क्या विसेष्टाइं है यह हम जानेंगे अधिगम रचनात्मक होता है अधिगम रचनात्मक मतलब क्रियेटिव अधिगम क्रियेटिव होता है जब आप कुछ तो आप आंसर नगे अधिगम समाजिक पर खिजिए, इसी नेश के सामने लिखाए है, best. तो अधिगम कैसी पर किरिया हुई? समाजिक पर किरिया. अधिगम अनुकूलन है, अनुकूलन को इंगले से में कहते है, adjustment. आप एड़ेस्टमेंट करते हैं, इसका एक एग्जामपल में आपको देता हूँ, जैसे आप पढ़ रहे हैं, आप पढ़ रहे हैं और आपने सीखा है, जब आप एग्जाम में जाएंगे तो वाँ पर आपको चार ओप्शन मिलेंगे, चार ओप्शन, समझेगा बहुत ज्य यह बाला ओप्शन पढ़ा, यह नहीं लगाना है, यह हो सकता है, यह नहीं लगाना है, यह अनुकूलन, एड़ज़ेस्ट करना इन चार ओप्शन में से, अपने आपने आपणसर कौन सा हो सकता है, यह है अनुकूलन, कि आप पढ़ने के बाद अनुकूलन करते हैं, कि आप पर अगर हम पढ़ाई की बात करें तो अश्मन काुछिए अगर आप अधीकिकर अधाई क्लास में है अगर आप बैठे तो क्लास में हैं, बैठे हैं क्लास में हैं लेकिन तो स्पीक है आफ क्लास में act positive नहीं है तो क्या कुछ सीख़ पाएंगे, कभी नहीं बाओं चुछ सीख पाएंगे दोस्तों आप कभी भी नहीं सीख सब्सक्ते इसलिए अधिगम कर होता है, जब और active रहने का उचलब क्या है? जब आपको mentally और physically दोनों रूप से class में मुझीद होते हैं उसे कहते हैं active होना यानिकि सकिरिया होना. जब आप खीरिया रहते हैं तभी आप अधिग्म करते हैं. आधार मानव प्रकरती आधिग्म का अधार. मतलब इनसान को सिखाना पड़े या जानवर को सिखाना पड़े, कौन सिखाएगा मानव तो आधार क्या हुआ, मानव प्रेकर्टी, उद्देश से पुन पर किरिया है, अभी आप समझे, हम बगार किसी उद्देश से के कुछ बदिगम नहीं करते हैं, हम जब बदिगम कर रहे होते हैं, इस मतलब हमारा कोई उद्देश है, अभी आप पढ़ रहे हैं, आपको सीट आप करना, इसलिए आप सीख रहे हैं, आप बदिगम करने के बाद पर किरिया है, आप कुछ भी सीखते हैं, तो इसको कोई उद्देश से होता है, और जब आप किसी उद्देश से सीखते हैं, तो आप जल्ली सीख जाते हैं, अभी खोज है, जब आप कुछ चीजों को तो उस सीखने के आधार पर आप कुछ नई ही चीज़ों को को इवatt कर लेते हैं, तो क्या है? अधिगम खुज है. क्योंकि सीखने के बाद Зथी चीज़ों को इवाइक कर सकते हैं, इसलिए अधिगम खुज है. विवेक पुन्पर किरिया है, देखे दोस्तों, यहां पर दो चीज़ आती है, एक है विवेक, एक है बुद्धी, इन में बहुत थोड़ा संतर होता है, विवेक और बुद्धी में, आप कुछ भी करेंगे, बुद्धी, कुछ भी करेंगे, आप उसमें आप दिमाग कर्यू करना है, यह है विवेक, आप को भी काम करेंगे बुद्धी है, लेकिन आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, यह आपका विवेक है, तो बस यह क्या है, अधिगम विवेक पुन्पर किरिया है, यानि कि आपके अंदर विवेक होगा, तब भी आप सीख पाएंगे, यानि आपको अगर यह पता होगा कि मैंसे क्यूं सीख रहा हूँ, क्या मेरा मतलब एसका सीखने का, क्या मुझे यह आगे चल के मेरे काम आएगा, क्या नहीं आएगा, यही सोच कर सीखना क्या है, वीवेट, तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि आपको अच्छी से समझाया होगा, अगर कोई चीज़े छूट गई है, आपको नई समझाया है, तो आप वीडियो दुबारा देख सकते हैं, लेकिन इसी के साथ साथ मैं क्याना चाहूंगा, कि अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं, तो सब्सक्राइब पर लिजगा, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें, शेय मैनत करेंगे, हम जितनी मैनत करेंगे, उसके उफर भी हम बहुत ज़्यादा जा सकते हैं, तो फ्रेंड्स आप वीडियो को शेयर करते रहे हैं, लाइक कर दीजे, कमेंट करेंजे, थैंक्यू